हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम जानेंगे Airtel payment bank account maintenance charges के बारे में। दोस्तों लास्ट ईयर में Airtel payment bank ने कई सारे चार्जेस को चेंज किया है, कुछ न्यू चार्जेस को भी ऐड किया है। Airtel payment bank ने जुलाई 2024 से Account Maintenance Charges को ऐड किया है। दोस्तों पहले दो चार्जेस था, एक है Annual Subscription Charges जो कि सौ रुपये था एंड इसमें अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल चार्जेस एक सौ अठारह रुपये था। आ, ये जो चार्जेस था ये एनुअल चार्जेस था, इसलिए हर साल एक सौ अठारह रुपये आपके अकाउंट से डेबिट हो रहा था, लेकिन ये जुलाई 2024 से बंद हो गया है। Then second charges है Account operation charges. ये जो चार्जेस था ये पर क्वार्टर चार्जेस था, चार्जेस था, यानी तीन महीने में एक बार लगता था। ये जो चार्जेस था पर क्वार्टर पंद्रह रुपये था एंड इसमें अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल चार्जेस सत्रह रुपये का था। ये क्वार्टरली चार्जेस था, इसलिए तीन महीने में एक बार अकाउंट से डेबिट हो रहा था एंड ये भी जुलाई 2024 से बंद है, यानी Annual Subscription Charges and Account operation charges जुलाई 2024 से बंद हो, बंद हो गया है, मतलब फ्यूचर में भी ये कभी नहीं लगेगा। तो दोस्तों ये जो दो चार्जेस है Annual Subscription Charges and Account operation charges, ये दो चार्जेस मर्ज होके Account Maintenance Charges हो गया है। अभी आपको Airtel payment bank की Account Maintenance Charges को देना होगा एंड ये जो चार्जेस है ये क्वार्टरली चार्जेस है, पर क्वार्टर आपको Account Maintenance Charges को देना होगा। तो यहाँ पे पर quarter Account Maintenance Charges बयालीस रुपये हैं एंड इसमें अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल चार्जेस उनचास रुपये हैं। पर क्वार्टर उनचास रुपये का चार्जेस आपको लगेगा। एक साल में ये चार बार लगेगा, यानी पर क्वार्टर जो तीन महीना में एक बार लगेगा तो एक साल में चार बार आपको ये चार्जेस को देना होगा। तो ये जो Account Maintenance Charges है ये अक्टूबर 2024 से कलेक्ट किया जाएगा, यानी इस महीने से Account Maintenance Charges सभी के Airtel payment bank account से डेबिट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यह अभी अक्टूबर एंड है, तो अक्टूबर एंड से धीरे धीरे सभी के अकाउंट में एक जो ये चार्जेस लगेगा Account Maintenance Charges का, क्योंकि ये जुलाई 2024 से लागू है तो अभी तक तीन महीना हो चुका है। तो फ्यूचर में धीरे धीरे सभी के अकाउंट से Account Maintenance Charges उनचास रुपये डेबिट होगा। दोस्तों अगर आपके बैंक अकाउंट में जीरो बैलेंस है और सफिशिएंट अकाउंट बैलेंस नहीं है तो ये चार्जेस पेंडिंग हो जाएगा एंड जब भी आपके अकाउंट में पैसा आएगा तब ऑटोमेटिक बैंक की तरफ से ये चार्जेस डेबिट हो जाएगा। इसलिए पेंडिंग चार्जेस अभी बहुत सारे अकाउंट से डेबिट हो रहा है, जिनके जो भी चार्जेस, जो भी एसएमएस चार्जेस या जो भी चार्जेस पेंडिंग थे तो अभी बहुत सारे अकाउंट से अभी डेबिट हो रहा है। जब भी अकाउंट में पैसा आएगा तो अब ऑटोमेटिक बैंक की तरफ से डेबिट हो जाता है। दोस्तों ये रहा Airtel payment bank की Account Maintenance Charges के बारे में। तो ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.